नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देव फाइनेंस में। Today our topic is what is SEBI. SEBI kiya h, इसके functions और पावर क्या है, ये कैसे काम करता है। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि sebi ko kyu banaya gya. तो देखिए, 1988 से पहले शेयर मार्केट में बहुत सारे धोखाधड़ी, फ्रॉड और स्कैम होते थे। शेयर मार्केट में इस बढ़ते धोखाधड़ी और स्कैम के कारण एक ऐसी संस्था की ज़रूरत पड़ी जो ट्रेडर और इन्वेस्टर्स की शिकायतों को सुने और धोखाधड़ी करने वाले व्यक्ति या कंपनी पर जुर्माना लगाए और प्रतिबंध करे। sebi की स्थापना शेयर बाजार की गतिविधियों पर निगरानी करने के उद्देश्य से किया गया था। sebi का full form security and exchange board of India होता है। sebi एक रेगुलेटरी बॉडी है जो सिक्योरिटी मार्केट में शेयर्स की खरीद बिक्री को नियंत्रित करता है। सबसे पहले हम बात करते हैं sebi की हिस्ट्री की। हिस्ट्री सबसे पहले sebi की स्थापना 1988 में गैर संवैधानिक संस्थान के रूप में की गई, जो सिर्फ केवल सिक्योरिटीज मार्केट को रेगुलेट करती थी। इसके बाद जब इंडियन पार्लियामेंट में sebi एक्ट 1992 को पास किया गया तो 12 अप्रैल उन्नीस सौ बिरानवे को sebi को संवैधानिक संस्थान के रूप में इस्टेब्लिश किया गया। इसके बाद जल्द ही sebi को कैपिटल मार्केट को रेगुलेट करने का अधिकार प्राप्त हुआ। हेडक्वार्टर sebi का हेडक्वार्टर मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में है। इसके रीजनल ऑफिसेस नॉर्थन में न्यू दिल्ली, ईस्टर्न में कोलकाता, साउथर्न में चेन्नई और वेस्टर्न में अहमदाबाद है। इसके अलावा इसके कुछ लोकल ऑफिसेस भी हैं, जैसे जयपुर, बेंगलोर, गुवाहाटी, भुवनेश्वर, पटना, कोची और चंडीगढ़ है। स्ट्रक्चर ऑफ sebi. sebi में कुल नौ मेंबर्स की एक ग्रुप होती है, जिसमें जो चेयरमैन होते हैं उसे the union government of India के द्वारा नॉमिनेटेड किया जाता है। Two member officer from the union finance ministry, एक मेंबर जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से होते हैं, बाकी के पांच मेंबर जो होते हैं उसे the union government of India nominated करती है, जिसमें से तीन मेंबर परमानेंट होते हैं, दो मेंबर पार्ट टाइम के लिए होते हैं। अभी वर्तमान में चेयरमैन पद पर अजय त्यागी कार्यरत है, जिन्हें 10 फरवरी 2017 को अपॉइंट किया गया था। चेयरमैन पद का कार्यकाल पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु पूरी होने तक रहती है। अभी वर्तमान में चेयरमैन पद के कार्यकाल में दो वर्ष की और कमी की गई है। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ sebi. sebi के मेनली तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं। प्रोटेक्शन ऑफ इन्वेस्टर्स, मतलब sebi का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं उनके अधिकारों की रक्षा करना और उनके लिए एक हेल्दी इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना, जिससे लोग सही तरीके से शेयर्स की बाय और सेल करें।
Second, prevention of malpractices. यही कारण था कि sebi का गठन किया गया। शेयर बाजार में भ्रष्टाचार को रोकना sebi का मेन ऑब्जेक्टिव में से एक है। फेयर एंड प्रॉपर फंक्शनिंग के sebi कैपिटल मार्केट के क्रमबद्ध कामकाज के रिस्पॉन्सिबल होता है। वह ब्रोकर्स और सब ब्रोकर जैसे फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज के एक्टिविटीज़ पर कड़ी नज़र रखता है ताकि वह कोई अनएथिकल एक्टिविटीज ना कर सके। Role of SEBI. SEBI सभी प्रकार के कैपिटल मार्केट पार्टिसिपेट के लिए एक पहरेदार के रूप में कार्य करता है। इसका जो मेन पर्पस होता है वह यह है कि जो लोग फाइनेंशियल मार्केट में इंटरेस्टेड हैं उनको सिक्योरिटीज मार्केट में वर्किंग करने के लिए एक कुशल और स्मूथ इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना, जिसको इंश्योर करने के लिए फाइनेंशियल मार्केट के मेन तीन पार्टिसिपेंट पर विशेष ध्यान दिया जाता है। फर्स्ट, इशूज ऑफ सिक्योरिटीज। यह कॉरपोरेट फील्ड की इकाइयाँ होती है जो मार्केट के वेरियस सोर्सेज से फंड जुटाती है। sebi यह मेक श्योर करता है कि उन्हें अपनी आवश्यकताओं के लिए एक हेल्दी और ट्रांसपेरेंट इन्वायरमेंट मिले। इन्वेस्टर्स। इन्वेस्टर्स वही हैं जो बाजार को एक्टिव रखते हैं। आम जनता जो अपनी गाढ़ी कमाई को शेयर मार्केट में निवेश करते हैं, उनके विश्वास को बनाए रखने तथा भ्रष्टाचार से मुक्त वातावरण को बनाए रखने के लिए sebi जिम्मेदार होता है। इन्वेस्टर्स जो होते हैं वह लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज, ये वे लोग होते हैं जो इशूज ऑफ सिक्योरिटी और इन्वेस्टर्स के बीच मिडिल मैन का काम करते हैं। यह इस बात पर विशेष ध्यान देते हैं कि जो लोग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हो वह स्मूथ और सेफ हो। Functions of sebi. sebi में मुख्य रूप से तीन functions होते हैं, प्रोटेक्टिव functions, रेगुलेटरी functions और डेवलपमेंट functions. हम सबसे पहले बात करते हैं प्रोटेक्टिव फंक्शन की। जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि इन्वेस्टर्स और अन्य फाइनेंशियल पार्टिसिपेंट के हितों की रक्षा के लिए sebi काम करता है। इसमें शामिल है कीमत में हेराफेरी की जांच करना, इनसाइडर ट्रेडिंग को रोकना, फेयर प्रैक्टिसेस को बढ़ावा देना, निवेशकों में जागरूकता पैदा करना, धोखाधड़ी और अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को रोकना। रेगुलेटरी functions, फाइनेंशियल मार्केट में जो कामकाज चल रहे हैं उन पर नज़र बनाए रखना। इसमें शामिल है फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज और कॉरपोरेट के उचित कामकाज के लिए गाइडलाइंस और आचार संहिता डिजाइन करना, किसी कंपनी को टेक ओवर करने के लिए रेगुलेशन बनाना, एक्सचेंज की इंक्वायरी और ऑडिट आयोजित करना, broker, sub brokers, merchant bankers इत्यादि के रजिस्ट्रेशन करना, फीस की वसूली करना।
क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को रजिस्टर और रेगुलेट करना। डेवलपमेंट functions, sebi कुछ डेवलपमेंट functions भी करता है, जिसमें शामिल है इंटरमीडिएट्स को ट्रेनिंग देना, फेयर ट्रेडिंग को बढ़ावा देना और दुर्भावनाओं को कम करना, रिसर्च वर्क करना, सेल्फ रेगुलेटिंग ऑर्गेनाइजेशंस को प्रोत्साहित करना, ब्रोकर्स के माध्यम से सीधे एएमसी से म्यूचुअल फंड को बाई और सेल करना। Powers of sebi. First, जब स्टॉक एक्सचेंज की बात आती है तो sebi के पास स्टॉक एक्सचेंज में कार्यों से संबंधित किसी भी कानून को रेगुलेट करने और अप्रूव करने की पावर होती है। सेकेंड, sebi के पास यह पावर होती है कि वह सभी स्टॉक एक्सचेंज के रिकॉर्ड्स और अकाउंट्स को देख सके। यह स्टॉक एक्सचेंज के कामकाज में समय समय जांच और रिटर्न्स की व्यवस्था कर सकता है। थर्ड, sebi को यह पावर होता है कि यदि किसी स्टॉक एक्सचेंज में कोई खराबी पाई जाती है तो वह उस पर सुनवाई भी कर सकता है और जजमेंट भी पास कर सकता है। फोर्थ, जब किसी कंपनी की उपचार की बात आती है तो sebi को यह पावर है कि वह देश में किसी भी कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टिंग और डीलिस्टिंग कर सकता है। फिफ्थ, अगर किसी कंपनी को किसी भी प्रकार के अनएथिकल काम करते हुए पकड़ा जाता है, जैसे कि इनसाइडर ट्रेडिंग, तो sebi को यह पावर है कि वह उस कंपनी पर पेनल्टीज और निष्कासन की घोषणा कर सकता है। सिक्स, यदि किसी कंपनी को अपने शेयर्स को एक से अधिक स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्ट करना होता है तो sebi उनको परमिशन देता है, लेकिन यह देखते हुए कि यह निवेशकों के लिए फ़ायदेमंद होगा। सेवेंथ, निवेशकों की सुरक्षा के लिए sebi के पास आम जनता की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कानूनी नियमों का ड्राफ्ट तैयार करने की शक्ति है। sebi ब्रोकर्स और अन्य मिडिलमैन के रजिस्ट्रेशन के रेगुलेट करने की भी पावर रखता है, जो मार्केट में इन्वेस्टर्स के साथ सौदा करते हैं। sebi ने अपने ट्वेंटी डिपार्टमेंट्स के माध्यम से इंडियन फाइनेंस मार्केट को रेगुलेट किया है। हमें उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही फाइनेंस और शेयर मार्केट से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तब तक जहाँ भी रहें, स्वस्थ रहें और खुश रहें। धन्यवाद।